कागजात ढूंढने में शुरू में परेशानी हो रही है, क्योंकि सभी लोग सोच रहे थे कि सब हमारा ठीक ठाक है। आज माँ बाप थोड़ा कष्ट सह के कागजात तो बना देगा, नहीं तो 10 साल बाद उसका बेटा बेटी बम्बई दिल्ली से आके वो कागजात भी नहीं बनाए। लेकिन कष्ट जनता को हो रहा था तो जनप्रतिनिधि को भी कष्ट हुआ। अभी हम 3 महीना उनको कागज ढूंढने का, कागज तैयार करने का पहले समय दें, तब हम सर्वे का डिक्लेरेशन स्टार्ट कराएं।
बिहार में 20 अगस्त से शुरू हुए भूमि सर्वेक्षण को लेकर जिस तरह से बिहार के लोगों में हाय तौबा मची हुई है, ये खबर उन लोगों के लिए बड़ी राहत वाली है। इस खबर को सुनने के बाद आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी अगर आप बिहार के रहने वाले होंगे और आपकी भी जमीन के डॉक्यूमेंट नहीं मिल पा रहे होंगे। नमस्कार, मेरा नाम अनूप नारायण सिंह है और आप Sach Talks के डिजिटल प्लेटफॉर्म को देख रहे हैं। बिहार में 20 अगस्त से भूमि सर्वे का काम शुरू हुआ है, जिसमें आपके जमीन के डॉक्यूमेंट के आधार पर सीमांकन किया जाना है और जमीन के असली वारिसों का नाम डॉक्यूमेंट पे चढ़ना है। लेकिन जिस तरह से सरकार ने बिना किसी पूर्व सूचना के इस अभियान को शुरू किया है, लोगों में ऊहापोह की स्थिति है। लेकिन आपके लिए एक खुशखबरी है और ये खुशखबरी किनके कारण है, किनके पहल पर है, इस खबर में विस्तार से बताएंगे और पूरे डिटेल के साथ बताएंगे कि क्या कुछ आपके लिए राहत भरी खबर है। सबसे पहले आपको बता दें कि बिहार सरकार ने पूरे बिहार के 38 जिलों में भूमि सर्वे के लिए पंचायत स्तर पर कर्मचारियों की नियुक्ति कर दी गई है। एक कर्मचारी, एक अमीन और एक कानूनगो हर एक पंचायत में नियुक्त किया गया है, जो आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करेगा। जिन जमीनों का वैध कागजात आपके पास है उन जमीनों की मापी होगी और फिर से सीमांकन होगा। आपके दादे परदादे के समय के जमीन का नामांकन आपके और आपके वारिसों के नाम से होना है। पर लोगों के साथ समस्या ये है कि लोगों के जमीनों का मोटेशन नहीं हुआ है, डॉक्यूमेंट लोगों के पास नहीं है, जो सरकारी कार्यालय हैं वहां पर जमकर लूट मची हुई है। लेकिन इसी बीच भाजपा नेता और बिहार के चर्चित यूट्यूबर मनीष कश्यप ने एक बड़ी पहल की। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष जो बिहार के हैं, वहीं भूमि सुधार मंत्री हैं, बिहार के भूमि राजस्व मंत्री हैं डॉक्टर दिलीप जायसवाल। लोगों की परेशानी को देखते हुए मनीष कश्यप ने मंत्री डॉक्टर दिलीप जायसवाल से पिछले दिनों मुलाकात की थी तथा कई सारी समस्याओं से उन्हें अवगत कराया था। इसके बाद दिलीप जायसवाल ने कल पूर्णिया में एक बड़ी घोषणा कर दी। क्या घोषणा की है, पहले आप इस पूरे वीडियो को देख लीजिए।
हमने परसों, चूंकि ये न्यूज अभी तक मैंने नहीं दिया है किसी को, कल हम देने वाले थे, आपने पूछ लिया तो मैं बता रहा हूँ कि हम लोगों ने समझा कि जनता को शुरू में परेशानी हो रही है कागजात ढूंढने में, क्योंकि सभी लोग सोच रहे थे कि सब हमारा ठीक ठाक है।
एक अच्छा ये भी है कि जिसका बाल बच्चा बेटा बेटी बंगलौर, दिल्ली, बम्बई पढ़ता है, आज माँ बाप थोड़ा कष्ट सह के कागजात तो बना देगा, नहीं तो दस साल बाद उसका बेटा बेटी बम्बई दिल्ली से आके वो कागजात भी नहीं बनाएगा। तो थोड़ा कष्ट तो हो रहा है, लेकिन कष्ट जनता को हो रहा था तो जनप्रतिनिधि को भी कष्ट हुआ। तो हमने एक फैसला लिया है, एक दो दिन में पत्र निकाल देंगे कि अभी हम तीन महीना उनको कागज ढूंढने का, कागज तैयार करने का पहले समय देंगे, तब हम सर्वे का डिक्लेरेशन स्टार्ट कराएंगे।
तो आपने देखा कि मंत्री जो हैं राजस्व और भूमि सुधार विभाग के डॉक्टर दिलीप जायसवाल, वो कह रहे हैं कि अब लोगों को 3 महीने की राहत दे दी गई है, यानी 3 महीने का समय है आपको अपने जमीन के कागज को दुरुस्त करने का, डॉक्यूमेंट एकत्रित करने का, पुराने कागजात में कोई त्रुटि है तो उसे सुधरवाने का। साथ ही साथ आप अपनी वंशावली, खाता, खेसरा, खतियान सबको दुरुस्त कर सकते हैं और 3 महीने के बाद आपको फॉर्म भरकर अंचल कार्यालय में जमा करना है। साथ ही साथ मंत्री बता रहे हैं कि कैथी लिपि जो 1980 के पहले जिन जमीनों की रजिस्ट्री हुई है उन्हें कैथी लिपि में लिखा गया है और अब कैथी के जानकार चंद लोग बच गए हैं। ऐसे में पता ही नहीं चल रहा है कि किस खाता खेसरा में कितने लोग दावेदार हैं, कितने लोग उसके मूल मालिक हैं, एक ही नंबर में जमीन कितने कितने भाग में बटी हुई है, किसी किसी एक बड़े प्लॉट में कई सारे नंबर समाहित हैं। ऐसे में कैथी लिपि के लिए भी सरकार ने बड़ी घोषणा कर दी है। जो सरकारी कर्मचारी इस कार्य में लगाए गए हैं, 3 महीने के अंदर राज्य सरकार उन्हें कैथी लिपि पढ़ने की ट्रेनिंग देगी। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, कैथी लिपि पढ़ने की ट्रेनिंग उन कर्मचारियों को दी जा रही है जो आपके पंचायत में नियुक्त किए गए हैं। फिर वे कर्मचारी आपके पुराने डॉक्यूमेंट को पढ़ेंगे, बताएंगे कि उस खाता खेसरा में आपकी हिस्सेदारी कितनी है, कितनी जमीन बिक गई है, कितनी जमीन बची हुई है, और उसके बाद जो वंशावली आप स्वप्रमाणित करके देंगे उसी आधार पर डॉक्यूमेंट बन जाएगा। साथ ही साथ तब जमीन की मापी शुरू होगी। आपको बता दें कि मनीष कश्यप के पास कई सारे दर्शकों ने, कई सारे लोगों ने फोन किया। इसको लेकर उन्होंने मोतिहारी के जिलाधिकारी से मुलाकात की, कई सारे जिलाधिकारियों से मुलाकात की, ग्राउंड जीरो पर गए, लोगों से बातचीत की और लोगों ने कहा कि एक बड़ी समस्या है। समस्या यह है कि डॉक्यूमेंट है नहीं, सरकार जो है एकदम जिद पर अड़ी हुई है कि भूमि सर्वे करा लेंगे। लोगों में यह भी बात भ्रम के तौर पर फैलाई जा रही है कि अगर आपकी वैध जमीन है, डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, तो ये जमीन सरकार ले लेगी। और इतना ही नहीं, जो जमीन सरकार ले लेगी वो भूमिहीनों में बांट देगी। बिहार में जमीन से लोगों को काफ़ी प्रेम है। यही कारण है कि सितंबर के महीने में ही बिहार आने वाली ट्रेनों में रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है। लोग रोजी रोजगार छोड़कर अपने अपने गांवों में आ गए हैं, अपने बंटवारे की कागज ढूंढ रहे हैं। कई सारी विकट समस्याएं सामाजिक स्तर पर भी कायम हो गई हैं। ऐसे में मनीष कश्यप पिछले दिनों भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राजस्व और भूमि सुधार विभाग के मंत्री दिलीप जायसवाल से मिले थे। उन्होंने उनसे पहल करने की मांग की थी कि लोगों की समस्याओं को देखते हुए डॉक्यूमेंट के लिए लोगों को थोड़ी सी राहत दे दी जाए, कैथी लिपि पढ़ने के लिए एक्सपर्ट बुलाए जाए। साथ ही साथ मनीष कश्यप ने यह भी सरकार के मंत्री से मांग रखी कि जो भूमि सर्वे के लिए निर्धारित समय है इसे भी थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए। जनहित में ये मामला लोगों के लिए काफी राहत वाला है। लोगों के चेहरे पर मुस्कान लौटी है। जिन लोगों को लग रहा था कि उनकी वैध जमीन उचित कागजात के अभाव में कहीं ना कहीं उनके हाथ से निकल जाएगी, तो ये उनके लिए राहत भरी खबर है। आपको बता दें कि सभी जिला अभिलेखागार के द्वारा लोगों के जमीन का खतियान ऑनलाइन कर दिया गया है। आप बिहार सरकार के भूमि जानकारी डॉट कॉम पे जाकर अपने जिले और अपने पंचायत के अपने जमीन का जो खतियान है उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी सरकारी कार्यालय में जाकर कर्मचारियों से आरजू मिन्नत करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही उन्हें किसी भी प्रकार के अतिरिक्त पैसे देने की ज़रूरत है। बिहार में भूमि सर्वे हो रहा है और यह तीसरी बार है जब बिहार में भूमि सर्वे हो रहा है। अंग्रेजों के ज़माने में बिहार में भूमि सर्वे हुआ था और उसके बाद बिहार में जब पहली सरकार डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में बनी थी, उस समय भी बिहार में भूमि सर्वे हुआ था। इतने दिनों के बाद फिर 2024 में भूमि सर्वे का काम शुरू किया गया है। सरकार की मंशा है कि भूमि संबंधी सारी विवादों का निष्पादन हो जाए। इस खबर पर हमारी पल पल नजर है, तमाम अपडेट्स आपको बताएंगे और साथ ही साथ आपको अपील भी करेंगे कि किसी भी प्रकार के अफवाह, सुनी सुनाई बातें, मनगढ़ंत बातें, टीआरपी वाली खबरों पर विश्वास नहीं करें। भूमि सर्वे से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप बिहार सरकार के वेबसाइट, विभागीय जो जानकारियां हैं उसी पर विश्वास करें।